अब बार फिर से में आप सब के सामने हाजरों आज इसे कुछ बहतरी चीज यह जिसमें आज फिर से आपके कुछ ना कुछ नए सीखने को मिलेगा आज मैं एक नहीं टॉपिक के साथ यहां पर आप सब के सामने आया हूं आप अक्सर सुनते होंगे कि तुम्हारा ध्यान कहा है या अगर हम पास्ट की बात करें तो तुम्हारा ध्यान कहा था आप अक्सर सुनते होंगे गारी चलाते समय तुम्हारा ध्यान कहा है या फिर गारी चलाते समय तुम्हारा ध्यान कहा रहता है अगर हम पास्ट की बाद करें तो गारी चलाते सबाएं तुम्हारा घ्यान कहा था तो इस तरह की चीज़ें हम अकसर बोलते भी है और सुनते भी है आज हम इसी को सीखेंगे इस लेसन में और जानेंगे कि अंग्रेजी में इसको कैसे बोलते हैं सबस्पर आयों देखनें से स्ट्रक्शर को रयाइट सबस्पर लगाएंगे आप वेर वेर प्लस इस या फिर वाउस इस प्रेज़ें के लिए वाउस पास्ट के लिए यह यह आप जानते ही हैं प्लस हैस या फिर हर या फिर यूर His तब जब कुसी लड़की की बाद करेंगे Her तब जब कुसी लड़की की बाद करेंगे और सामने वाले की बाद करेंगे तो आप यह लगाएंगे और फिर लगाएंगे plus attention यहाँ आपका sentence complete होता है जैसे कि मैंने कहा तुम्हारा ध्यान कहा है तो इस sentence असानिस हो जाएगा लेकिक अगर इसी में कुछ और भी जोड़ना हो तो इस structure में भी कुछ add करना परता है तो इसमें आप add कर देंगे while plus b का fourth form यानि की word का fourth form यानि की ing वाला form plus object अगर कोई है तो आपको बता दो मैं while के बाद हमें इसा ही ing का form आता है यानि की word की fourth form आइए समझते कुछ example से आप बहुती सानी के साथ से समझ जाएंगे अगर आप channel पर नए है channel को subscribe करें bell आते जरूर दबा लें ताकि मेरी सभी आने वाई video का notification आप पहुंचता रहे आइए शुरू करते हैं आपके इस lesson को first example देखते हैं तुम्हारा भ्यान कहा है तुम्हारा भ्यान कहा है where is your attention अगर हम past की बाप करें तो where was your attention very simple अब जैसे भ्यान आपको कहा था अगर इसको कुछ और आगे जोड़ेंगे तब while का इस्तमाल करेंगे आईए उस example को देखते हैं मैंने का गारी छबाते समय तुम्हारा भ्यान कहा है so where is your attention while driving where is your attention while driving अगर इसको हम past में लिजा अगर past की बात करें तो where was your attention while driving where was your attention while driving it is very simple next खाना बनाते समय तुम्हारा ध्यान कहा है where is your attention while cooking food अगर हम past की बात करें खाना बनाते समय तुम्हारा ध्यान कहां था तब आप कहेंगे where was your attention while cooking food it is very simple एक example आपके लिए आप इसे comment box में जरूर बताईएगा मुझे आपके answers का इंधिजार रहेगा एक past को बनाना आपको और एक present को है right चलिए example कोईते हैं जो आपको translate करना है परते समय तुम्हारा ध्यान कहां है परते समय तुम्हारा ध्यान कहां है और दूसरा है परते समय तुम्हारा ध्यान कहां था पर किसमें तुमारा दियान कहा था